कहते हैं कि इस दुनिया में हर इंसान से कुछ ना कुछ सीखा जा सकता है, ज़रूरत है तो बस एक नज़रिए की। अब हम किस इंसान को किस नज़रिए से देखते हैं, उस इंसान से क्या सीखते हैं और जो सीखा है उसे किस तरह से अपनी ज़िंदगी में इंप्लीमेंट करते हैं, ये हमारी समझ पर निर्भर करता है। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने चैनल Thrill Station पर। और आज हम बात करने वाले हैं सबसे खास Avenger Hawkeye यानी Clint Barton के बारे में। दोस्तों, इससे पहले भी आपने बहुत से वीडियोस देखे होंगे जिनमें बताया गया है कि क्यों Hawkeye मोस्ट इंपॉर्टेंट Avenger है, लेकिन इस वीडियो में हम Hawkeye की पर्सनैलिटी का ब्रेकडाउन करेंगे और जानेंगे वो तीन बातें जो हम Hawkeye से सीख सकते हैं और उन्हें अपनी ज़िंदगी में इंप्लीमेंट करके अपनी ज़िंदगी को थोड़ा और बेहतर और अपने आसपास के माहौल को थोड़ा और अच्छा बना सकते हैं। साथ ही हम कुछ रेफरेंसेस के बारे में भी बात करेंगे जिनसे हम Hawkeye की पर्सनैलिटी को थोड़ा और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। Number one, motivating others. एक ऐसे इंसान को जो डरा हुआ हो, जिसे अपनी की हुई गलतियों का गिल्ट तकलीफ दे रहा हो और जो हालातों के सामने सारी उम्मीदें छोड़ चुका हो, ऐसे इंसान को मोटिवेट कर पाने और हालातों का सामना करने के लिए प्रेरित कर पाने से ज़्यादा बड़ी और कोई सुपर पावर नहीं। एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन के क्लाइमैक्स में वांडा की हालत भी कुछ ऐसी ही थी। वांडा डरी हुई थी, उसे अल्ट्रॉन का साथ देने का बहुत अफसोस था और उस हाल में वो एवेंजर्स की कोई मदद नहीं कर सकती थी। तब Hawkeye ने वहां आकर उससे कुछ शब्द कहे जिनसे वांडा एक नई ऊर्जा से भर गई। आइए देखते हैं Hawkeye ने वांडा को मोटिवेट करते हुए क्या कहा। The city is flying. We are fighting an army of robots and I have a bow and arrow. None of these make sense, but I'm going back out there because it's my job. And I can do my job and babysit. It doesn't matter what you did and what you were. If you go out there, you fight and you fight to kill. Stay in here, you are good. I'll send your brother to come find you. But if you step out that door, you are an Avenger. तो यहाँ पर सबसे पहले Hawkeye डरी हुई वांडा को हालातों की गंभीरता का एहसास कराता है, साथ ही उसे अपनी कमजोरी और अपने डर के बारे में ही बताता है ताकि वो वांडा के दिल में बसे डर को न्यूट्रलाइज कर सके। Hawkeye कहता है कि पूरा शहर उड़ रहा है, हम रोबोट्स की आर्मी से लड़ रहे हैं और इतने शक्तिशाली दुश्मन का सामना करने के लिए उसके पास हथियार और पावर्स के नाम पर सिर्फ तीर कमान है, जो कि बहुत ही अजीब बात है। यहाँ पर Hawkeye जानता था कि वांडा के पास इस तरह की बड़ी लड़ाई को लड़ने का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, जबकि तीन साल पहले Hawkeye न्यूयॉर्क में सुकोविया से भी बड़ी लड़ाई लड़ चुका था। साथ ही वो एक एक्सपर्ट आर्चर भी था, यानी उसे अपनी एबिलिटीज को अच्छी तरह यूज करना आता था। लेकिन इन सब बातों का जिक्र Hawkeye ने वांडा के सामने नहीं किया, बल्कि उसने रोबोट्स की आर्मी का जिक्र किया जो कि वाकई में बहुत बड़ी थी। इससे वांडा में कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ कि जब Hawkeye सिर्फ तीर कमान के सहारे पूरी आर्मी से लड़ने की हिम्मत रख सकता है तो वो ऐसा क्यों नहीं कर सकती, उसके पास तो Hawkeye के मुकाबले कहीं गुना ज्यादा पावर्स हैं। इसके आगे Hawkeye ने कहा कि वो अपना फर्ज निभाते हुए वांडा का ख्याल नहीं रख पाएगा, लेकिन अगर वांडा बाहर जाकर लड़े तो वो दुश्मन को मार सकती है, अगर वो ना जाए तो भी उसका भाई उसे ढूंढता हुआ आ जाएगा। यहाँ पर Hawkeye ने वांडा को ये कहकर कि वो दुश्मन को मार सकती है उसे मोटिवेट तो किया ही, साथ ही बेबी सिट जैसा वर्ड यूज करके और उसके भाई की बात करके Hawkeye ने वांडा के आत्मसम्मान को भी ललकार दिया। वांडा बचपन से बहुत बुरे हालातों में रही थी, पेरेंट्स बहुत कम उम्र में गुजर गए थे, पूरा बचपन अनाथ आश्रम और यहाँ वहाँ भटकते हुए गुजरा था। इन सब बुरे हालातों ने वांडा को इतना तो मजबूत बना दिया था कि किसी और के सहारे बैठे रहना उसे कभी मंजूर नहीं हो सकता था। इस सब के साथ ही Hawkeye के कहे हुए आखिरी शब्द ने तो रही सही कसर भी पूरी कर दी। सालों तक बिना किसी मकसद के जी रही वांडा को पहली बार एक पहचान मिली, किसी बड़े नाम का हिस्सा होने का मौका मिला और इसके बाद तो वांडा के पास डरने का या हालातों से भागने का कोई कारण बचा ही नहीं था।
इस बात को थोड़ा और बेहतर तरीके से समझने के लिए हम आपको रॉबर्ट ग्रीन की novel the art of seduction suggest करेंगे। इस किताब में इतिहास से जुड़े बहुत से इंसिडेंट्स और फैक्ट्स के बारे में बताया गया है, जिनमें से एक इंसिडेंट है ग्रेट ब्रिटेन की रानी क्वीन विक्टोरिया सेकंड और ब्रिटेन के दो former prime minister William Gladstone और बेंजामिन डिजराइली के बारे में। क्वीन विक्टोरिया बताती हैं कि जब वो प्राइम मिनिस्टर विलियम ग्लैडस्टोन से मिली और उन्होंने उनसे बात की तो उन्हें ऐसा लगा कि ग्लैडस्टोन इस दुनिया के सबसे होशियार और समझदार इंसान हैं। लेकिन जब वो बेंजामिन डिजराइली से मिली तो उन्हें ऐसा लगा कि वो इस दुनिया की सबसे समझदार और होशियार महिला हैं। दोस्तों, क्वीन विक्टोरिया की इस बात का मतलब ये नहीं कि बेंजामिन डिजराइली खुद को किसी से कमतर या एक बेवकूफ़ इंसान दिखाते थे, बल्कि वो किसी भी इंसान को मिलने से पहले उसकी पर्सनैलिटी, अचीवमेंट्स, लाइक्स, डिसलाइक्स पर पूरी research करते थे और फिर उनसे मिलते वक्त उसी अकॉर्डिंग बिहेव करते थे। उनके अंदर हुनर था किसी के छोटे अचीवमेंट्स को भी बड़ा बताकर उन्हें अपने आप में बड़ा महसूस कराने और खुद पर गर्व कराने का, जिससे लोग भी उन्हें पसंद करते थे और उनकी तरफ आकर्षित होते थे। दोस्तों, आपको किसी से मिलने से पहले उस पर डिटेल्ड एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हमारे आसपास ही ऐसे बहुत से लोग हैं जो खुद को अंडर एस्टिमेट करते हैं, अपने टैलेंट पर भरोसा नहीं करते, अपने हुनर को समझ नहीं पाते। आपको अपने आसपास के लोगों के इसी टैलेंट को समझना है और उन्हें मोटिवेट करना है। अब शायद आप में से कुछ लोग ये सोचेंगे कि लोगों को मोटिवेट करने से हमारा क्या फायदा होगा। तो दोस्तों, एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन में Hawkeye को वांडा की शक्तियों का अंदाजा था और वो जानता था कि अगर वांडा चाहे तो क्या कर सकती है। और Hawkeye की स्पीच के बाद क्या हुआ ये तो आप सभी को पता है। वांडा ने अल्ट्रॉन के रोबोट्स को कागज के टुकड़ों की तरह फाड़ कर रख दिया था। वांडा के अपनी पावर्स को सही जगह यूज करने से Hawkeye समेत सारे एवेंजर्स और पूरी दुनिया को कितना फायदा हुआ ये एक मार्वल फैन से बेहतर और कौन समझ सकता है। वहीं दूसरी तरफ अगर आप ग्रेट ब्रिटेन का इतिहास देखें तो आपको पता चलेगा कि बेंजामिन डिजराइली और विलियम ग्लैडस्टोन के कार्यकाल में कितना फर्क था। ग्लैडस्टोन प्राइम मिनिस्टर बने, उन्होंने एक प्राइम मिनिस्टर की तरह अपना काम किया और चले गए, लेकिन डिजराइली का कार्यकाल प्राइम मिनिस्टर की तरह नहीं बल्कि कहीं के राजा की तरह था। पूरे कार्यकाल के दौरान उन्हें राजमहल और रानी की तरफ से तरह तरह के तोहफे मिलते रहे। उन्हें शाही दावतों में बुलाया जाता था और वो हमेशा राजघराने के शाही लोगों से घिरे हुए रहते थे। अपनी काबिलियत पर गर्व करना और अपनी तारीफ सुनना सभी को अच्छा लगता है। ये एक बेसिक ह्यूमन नेचर है और ये हम सब में होता है। तो अगर आप में लोगों को उनके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स बताने का हुनर है तो लोग बेशक आपको पसंद करेंगे और जो इंसान आपको पसंद करता है वो कभी ना कभी आपके काम जरूर आएगा। बस इतना याद रहे दोस्तों कि आप एक चींटी को इसलिए अप्रिशिएट कर सकते हैं कि वो अपने से दस गुना ज्यादा वजन उठा सकती है, लेकिन आप कभी एक छोटी सी चींटी को एक बड़ी सी चट्टान खिसकाने के लिए मोटिवेट नहीं कर सकते। इंसान का कॉन्शियस माइंड बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप किसी की झूठी तारीफ करेंगे और उन्हें चुटकियों में पता चल जाएगा। तो याद रखिए कि मोटिवेशन की भी एक लिमिट होती है और इस एबिलिटी को अपनी पर्सनैलिटी में इंप्लीमेंट करने से पहले रॉबर्ट ग्रीन की book the art of seduction को अच्छे से पढ़ें और डिटेल में समझें ताकि गलती की कोई गुंजाइश न रह जाए। Number two, flexible personality. दोस्तों, इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो एक फिक्स्ड शेड्यूल को फॉलो करते हुए जी रहे हैं। ऐसा करने में कुछ गलत नहीं है, लेकिन हर दिन एक ही साइकिल को रिपीट करने से जिंदगी में कुछ नया करने या कुछ नया होने की गुंजाइश खत्म हो जाती है। हालातों के अनुसार खुद को बदलने और अपने नियमों के साथ थोड़े बहुत कॉम्प्रोमाइजेस करके दूसरों की मदद करने की इंसानियत हमें Hawkeye में देखने को मिलती है। एवेंजर्स इनिशिएटिव प्रोग्राम शुरू होने से पहले ही Hawkeye शादीशुदा था और उसके दो बच्चे थे, जिनकी सुरक्षा के लिए Clint Barton ने उन्हें हमेशा से सबसे छुपा कर रखा था। लेकिन एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन में जब हल्क और आयरन मैन के हल्कबस्टर आर्मर के बीच जबरदस्त भिड़ंत हुई और पूरे शहर के लोग मरते मरते बचे, पूरी दुनिया एवेंजर्स को क्रिटिसाइज करने लगी और दुनिया भर की सरकारें एवेंजर्स के पीछे पड़ी हुई थी। तब Hawkeye ने अपना सीक्रेट रिवील किया और अपने दोस्तों को उस महफूज जगह ले गया जिसे उसने हमेशा से सबसे छुपा कर रखा था, यानी अपने घर। Hawkeye को पता था कि एवेंजर्स को अपने घर ले जाने से वो अपने बीवी और बच्चों को खतरे में डाल रहा है, लेकिन फिर भी उसने अपने दोस्तों के लिए खतरा उठाया। उसके कुछ ही समय बाद Hawkeye ने अपने परिवार और बच्चों को ज्यादा समय देने के लिए सुपर हीरो के काम से रिटायरमेंट ले लिया। लेकिन इसके बावजूद भी जब कैप्टन अमेरिका ने उसकी मदद मांगी तो वो बिना किसी देरी के मदद करने आ गया, क्योंकि कहीं ना कहीं Hawkeye भी जानता था कि सुकोवियन अकॉर्ड्स पूरी तरह से सुपर हीरोज के हक में नहीं है। इस सबसे पता चलता है कि Hawkeye अपने आसपास के लोगों को कितनी अहमियत देता था, फिर चाहे वो उसका परिवार हो या फिर उसके दोस्त। क्लिंट खुद को हालातों के अनुसार ढालने में कभी पीछे नहीं हटता था। इस पॉइंट को थोड़ा और बेहतर तरीके से समझने के लिए हम आपको जिम कैरी की फिल्म येस मैन सजेस्ट करेंगे। इस फिल्म की कहानी एक बैंक में नाइन टू फाइव की जॉब करने वाले कार्ल नाम के इंसान पर आधारित है, जो बहुत ही बोरिंग सी जिंदगी जीता है, खुद को अपने सारे दोस्तों से दूर रखता है और अपने सामने आने वाली सारी अपॉर्चुनिटीज को ना कहकर ठुकरा देता है। कार्ल इस बोरिंग रूटीन में ही खुश था कि तभी एक दिन उसने अपने दोस्त के कहने पर एक सेमिनार अटेंड किया, जिसके बाद उसकी जिंदगी पूरी तरह से बदल गई। सेमिनार के कोच टेरेंस ने उसे अपने नो को येस में बदलने के लिए कहा, जिसके बाद उसने अपने आगे आने वाली सारी अपॉर्चुनिटीज को ना चाहते हुए भी हाँ कहना शुरू किया और उसकी बोरिंग जिंदगी रोमांचक होती चली गई। दोस्तों, हम इंसान को कंप्यूटर प्रोग्राम नहीं कि हमेशा एक सेट ऑफ रूल्स को ही फॉलो करते हुए चलें। जिंदगी में हर दिन एक नया रोमांच है, जरूरत है तो बस थोड़ा सा रिस्क लेने और कुछ अलग करने की। Hawkeye अपने दोस्तों के लिए कोई भी खतरा उठाने को तैयार था और कार्ल अपने दोस्तों के लिए अपनी किसी भी आदत को बदलने के लिए तैयार था। इन दोनों की इन्हीं क्वालिटीज की वजह से इनके दोस्तों और इनके आसपास के लोगों के दिलों में इनके लिए इज्जत कई गुना बढ़ गई और ये सबके चहीते बन गए। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको एक जरूरी बात बताना चाहेंगे कि अगर आप ये वीडियो देखने के बाद इस फिल्म को देखने का मन बना रहे हैं तो याद रहे कि इस फिल्म को आधे में मत छोड़िएगा, इसे पूरा देखिएगा और आखिर के पंद्रह मिनट में एक एक डायलॉग को ध्यान से सुनने और समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने क्लाइमैक्स पर ध्यान नहीं दिया तो ये फिल्म आपके दिमाग में गलत थिंकिंग डेवलप कर सकती है। इसीलिए क्लियर होना बहुत जरूरी है कि ये फिल्म असल में आपसे कहना क्या चाहती है। तो अपनी पर्सनैलिटी को फ्लेक्सिबल बनाएं ताकि आपके आसपास के वो सभी लोग आपको पसंद करें जिन्हें आप पसंद करते हैं। Number three, awareness and decision making. दोस्तों, जागरूकता किसी भी इंसान की जिंदगी में एक अहम किरदार अदा करती है। हमारे आसपास जो कुछ भी होता है या जो कुछ भी हो रहा है उसे समझना और उसके अकॉर्डिंग डिसीजन लेना बहुत जरूरी है। हालातों को अच्छी तरह समझे बिना और सामने वाले के पॉइंट ऑफ व्यू को जाने बिना उनके एक्शंस पर रिएक्ट करने से कभी-कभी हम ऐसी कुछ गलतियां कर सकते हैं जिनके लिए हमें बाद में पछताना पड़े। Hawkeye ने अपने जागरूक स्वभाव का सबूत कई बार दिया है। Hawkeye हमें सबसे पहली बार दो हज़ार ग्यारह की थॉर मूवी में देखने को मिला था, जहां उसे शील्ड ने स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स दिए थे कि अगर कोई भी म्योनिर के पास जाने की कोशिश करे तो उसे किसी भी कीमत पर रोका जाए। लेकिन जब थॉर अपने हैमर को उठाने गया तो Hawkeye ने ऑर्डर्स को ना मानने का फैसला किया। इस मोमेंट पर थॉर की शक्तियां जा चुकी थी और शायद ये कहना गलत नहीं होगा कि इस वक्त अगर Hawkeye अपने एरोस थॉर पर चला देता तो थॉर बुरी तरह से घायल हो सकता था या फिर शायद उसकी जान भी जा सकती थी। लेकिन यहाँ पर Clint Barton ने अपने फर्ज से ऊपर अपनी इंसानियत को रखा, शील्ड का ऑर्डर्स को नजरअंदाज करके हमला ना करने का फैसला किया और अपनी जागरूकता का सबूत दिया। मेंटली अवेयरनेस के साथ साथ Hawkeye फिजिकली भी काफी अवेयर था, क्योंकि एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन में जब वांडा ने लगभग सभी बड़े बड़े महाबली एवेंजर्स के दिमागों को हिलाकर रख दिया था तो सिर्फ Hawkeye वांडा को चकमा दे पाया था, क्योंकि वो ये दिमाग वाला खेल पहले भी खेल चुका था और वो जानता था कि अपने विरोधी को कभी भी अपने ज्यादा करीब नहीं आने देना चाहिए। इस सब के साथ ही सिविल वॉर के एयरपोर्ट बैटल सीन में जब Hawkeye और ब्लैक पैंथर आमने सामने थे तो Hawkeye ने डायरेक्ट वन ऑन वन फाइट में इन्वॉल्व होने से पहले टिचाला को अपना इंट्रोडक्शन दिया, क्योंकि सामने वाले का मोटिव और इंटेंशन जाने बिना उसे लड़ना इथिकली फेयर नहीं है। Hawkeye को पता था कि उसके बाकी के दोस्त आपस में क्यों लड़ रहे हैं, लेकिन टिचाला वहां अचानक आया था और उसके लड़ने की वजह सुकोविया अकॉर्ड्स की जगह कुछ और होने की भी संभावना थी और यही सच भी था। ब्लैक पैंथर वहां सुकोविया अकॉर्ड्स को डिफेंड करने के लिए नहीं बल्कि विंटर सोल्जर से अपने पिता की मौत का बदला लेने के लिए आया था। सचमुच।
दाद देनी पड़ेगी हमारे Hawkeye के इंट्यूशन की। तो दोस्तों, ये थी वो तीन मेजर क्वालिटीज जो हम मोस्ट इंपॉर्टेंट avenger यानी Hawkeye से सीख सकते हैं। हमें उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा और ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो पर आना और यहाँ तक बने रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप लोगों के मन में इस वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल, सुझाव या शिकायत हो तो हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही हमें ये भी बताएं कि आगे आप अपने कौन से फेवरेट सुपर हीरो का personality breakdown देखना चाहेंगे। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और entertainment industry से जुड़े लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमें Instagram पर फॉलो करना ना भूलें। आपसे जल्दी मिलेंगे फ्रेंड्स, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching.